हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो Priyanka's kitchen all in one में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ टमाटर का सूप। तो चलिए बनाते हैं। ठंडी पड़ रही है, इसमें टमाटर का सूप बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए हमने टमाटर ले लिए हैं, दो गाजर ली है हमने और लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, छोटा सा पीस अदरक का ले लिया है और थोड़ा सा हमने चुकंदर ले लिया है। तो देखिए हमने सारी चीज़ें काट के बॉयल करने के लिए रख दिया है। इसमें हमने आधा गिलास पानी डाल दिया है। तो देखिए अच्छी तरीके से बॉयल हो रहा है। अब इसे हम फोक से देख लेंगे टमाटर हमारे अच्छी तरह से गल गए हैं या नहीं। तो अभी इसमें दो तीन मिनट और हम पकाएँगे इसको। तो देखिए कितना अच्छा उबाल आ गया है इसमें। अच्छी तरह से हमारे टमाटर, गाजर सब कुछ अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब इसमें हमने काली मिर्च डाल दी थी साबुत, उसे भी हम साथ में पीस लेंगे। तो अभी मिक्सर जार ले लिया है हमने, उसमें हमने टमाटर और पानी सब में डाल दिया है। इसे पीस लेंगे अच्छी तरीके से। देखिए टमाटर का हमने सारी प्यूरी बना ली है, अब इसे हम निकाल लेंगे छान के। तो देखिए ये हमने ले लिया है कॉर्नफ्लोर, ये हमने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है। इसमें हम पानी डाल के इसे मिक्स कर लेंगे और एक गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। तो देखिए मिक्स हो गया है। अब हमने एक छोटी सी भगोनी रख दी है गैस पे, आप किसी कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। तो घी गर्म हो जाएगा। इसके बाद हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। अगर आप जीरा स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और लहसुन मैंने इसे उबालने में ही डाल दिया था, तो अब डालने की ज़रूरत है नहीं इसमें। तो घी गर्म हो गया है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। तो अब जीरा थोड़ा सा भून लेंगे और इसमें हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारे टमाटर की सूप में। इसमें हमने थोड़ी दो गाजर भी यूज़ करी है, चुकंदर भी यूज़ किया है। अगर आप इसे स्किप करना चाहते तो कर सकते हैं, खाली टमाटर का भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसमें हम डाल देंगे कॉर्नफ्लोर का घोल जो हमने बना के रखा था। तो इसे चलाते रहेंगे हम जब तक उबाल नहीं आ जाता। तो देखिए अब अब हमने इसमें डाल दिया कॉर्नफ्लोर का जो मिक्सर बना के रखा था वो इसमें डाल दिया है। और उसे हम दो मिनट के लिए पकने देंगे चलाते हुए।
देखिए सूप की कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी आई है। अब इसमें हम डाल देंगे काला नमक। तो देखिए हमने काला नमक डाल दिया है और थोड़ा सा डाला है वाइट नमक और इसे मिक्स करते हुए चला लेंगे। तो ये हमने सॉस ले ली है दो चम्मच। अगर आप इसमें सॉस नहीं डालना चाहते तो एक चम्मच इसमें चीनी डाल दीजिए, जिससे इसका थोड़ा खट्टापन कम हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बन जाएगा। मैंने इसमें सॉस डाली है, सॉस से थोड़ा अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो देखिए, सूप हमारा बन के तैयार हो गया है। आप इसे गाढ़ा पतला अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, मैंने थोड़ा सा पतला ही रखा है। तो इसके ऊपर से अब हम डाल देंगे क्रीम। ये मैंने अमूल क्रीम डाली है इसके ऊपर से, आप घर की बनाई बनी हुई क्रीम यानी कि मलाई भी डाल सकते तो फ्रेंड हमारा सूप बन चुका है, आप भी बनाइए और सूप का टेस्ट लीजिए एक बार और बताइए मुझे आपको सूप की रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिए।